हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Gangesh Mishra. Welcome to your channel Grade Plus. आप ही लोगों का चैनल है, आप ही लोग इसको अपने तरीके से प्रमोट करेंगे। सारी चीज़ें यहाँ पे मिलने वाली हैं बहुत अच्छे से। लिखा हुआ है फाउंडेशन बैच 3.0। तो सबसे पहले तो यही एक बड़ा अपने आप में प्रोमो है कि इसका मतलब क्या हो गया। अभी तक नॉर्मल बैच आते थे, फाउंडेशन कैसे आ गया। फाउंडेशन का मतलब है फाउंडेशन बैच में सारी चीज़ें मिलेंगी, लेकिन 3.0 का मतलब है कि ये नए जनरेशन में है, बहुत सारी चीज़ें नई इसमें ऐड हो चुकी हैं। अब उसमें क्या-क्या चीज़ें ऐड हो चुकी हैं, जैसे नॉर्मली क्या होता था कि आप लोग जब क्वेश्चन वहाँ पे लगाते थे, एमसीक्यू वगैरह करते थे, तो वो सारे क्वेश्चन से देखा गया कि कुछ हिस्से फंस जाते थे, दोबारा आप उन चीज़ों को करके आगे देख लेते थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आपको दो पैटर्न देखने को मिलेंगे। एक पैटर्न ये देखने को मिलेगा कि आप सारा का सारा एमसीक्यू के साथ में पीवाईक्यू भी करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। और जो अभी तक नॉर्मली आप ट्रेंड में चल रहा था कि <clears throat> जो पीवाईक्यू में जैसे मान लीजिए कि एक क्वेश्चन है और उसमें चार ऑप्शन आते थे, तो उस चार ऑप्शन में जो सही ऑप्शन होता था केवल उसको करवाया जाता था। लेकिन अब हमारे इस चैनल पे जो आपको मिलने वाला है कंटेंट, जो क्लास मिलने वाली है, उसमें सही वाला तो बताया ही जाएगा, <coughs> सॉरी, जो तीन और हैं उनके बारे में भी डिफाइन किया जाता है। क्योंकि होता क्या है कि नॉर्मली जो क्वेश्चन आ रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से सीधे नहीं फंसा, तो हो सकता है कि ये जो तीन ऑप्शन है इन पर क्वेश्चन बन जाए, ये ऑप्शन किधर जा रहे हैं। तो इसलिए हम क्या करने वाले हैं कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एक सही आंसर और तीन जो गलत थे उनका भी एक्सप्लेनेशन पर्याप्त रूप से देंगे। साथ ही साथ अपने पूरे कंटेंट में जितना भी मैक्सिमम हो पाएगा वो गेस क्वेश्चन बनाते हुए उसके भी एमसीक्यू बनाए जाएंगे, जिससे वो देखने में लगेगा कि एकदम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसे हैं और मोस्ट प्रोबेबली वहाँ से ढेर सारे सवाल आपके एग्जाम में फंसेंगे भी। ये हम लोगों की गारंटी है कि आप लोगों का जो अभी तक तैयारी का जो पैटर्न चल रहा था उस पैटर्न में ये मान के चलिए कि आपका 90% तक आपको लेके जाएंगे। 100 कोई गारंटी नहीं लेता, हम भी नहीं ले पाएंगे, लेकिन 90 से 95 तक पहुंचा देंगे, जिससे आपके सिलेक्शन के चांस जो हैं वो सबसे ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं हमारे इस 3.0 में क्या-क्या नया मिलने वाला है आप लोगों को। पहली चीज़ यहाँ पे क्या मिलेगा, इन डेप्थ टॉपिक डिस्कशन। आपको नॉर्मली ऐसे सतही जानकारी नहीं दी जाएगी, बल्कि उस टॉपिक पे पर्टिकुलर जो टॉपिक वहाँ पे चल रहा होगा उस पे पर्याप्त मात्रा में सारी की सारी जानकारी दी जाएगी जो आपके एग्जाम को लेकर काम की है और साथ ही साथ आपके समझने को लेकर काम की है।
उसके अलावा chapter wise exam oriented key point भी अलग से बनवा दिए जाएंगे, जिससे आपको पूरा का पूरा नोट्स रिवीजन के लिए उठा के ना पढ़ना पड़े, केवल उन की पॉइंट को आप देखेंगे तुरंत याद आ जाएगा। ठीक है, और होता क्या है कि आप जब पूरा तैयार कर लेते हैं तो तैयार करने के बाद आप कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन की पॉइंट आपको याद दिलाता रहेगा, उसके कुछ शॉर्टकट वगैरह, कुछ उसके फार्मूले वगैरह जो बनवा सकते हैं हम लोग, वो आराम से यहीं से दे दिया करेंगे। और उसका बाद में नीचे आपको पूरा का पूरा पीडीएफ भी डाउनलोड करने को मिल जाएगा, तो वो भी आपका हेल्प हो जाएगा। तो सारा मटेरियल पीडीएफ में चैप्टर वाइज गेस एमसीक्यू जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे बेस्ड रहेंगे उस तरीके से, और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के चारों ऑप्शन, ये सारी चीज़ें आपको एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलने वाली है। इसी वजह से इसका नाम है फाउंडेशन बैच 3.0। 3.0 का मतलब अब ये तीसरे जनरेशन में कदम रख चुका है और ही ज़्यादा एडवांस चीज़ें हैं, बहुत कुछ ऐड हुआ है। और साथ में एक और सेशन लगाया जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन। इसमें आप जो कमेंट सेक्शन में ढेर सारे क्वेश्चन पूछते हैं उनको यहाँ से पूरा का पूरा सॉल्व करवाया जाएगा विद एक्सप्लेनेशन, उस पर आपको पूरा फोकस करके बताया जाएगा, टाइम दिया जाएगा। तो इस तरीके से ढेर सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नई देखने को मिल रही हैं। साथ ही साथ में हम ये भी देख लेते हैं कि हमारे इस बैच में जो हमें मिलने वाला है वो है General Science का पोर्शन। तो इस General Science के पोर्शन में हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे, कौन-कौन से सब्जेक्ट पे हमारा जो फोकस रहेगा, उसमें जो क्वेश्चन के साथ मटेरियल मिलने वाला वो कैसा रहेगा, तो उन सारी चीज़ों को यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बार। हमारी जो नेक्स्ट स्लाइड है इसमें हमने फ्रेमिंग की है कि प्रीवियस ईयर या कह सकते हैं जो एग्जाम का पैटर्न है, सीधे हम सीजीएल की अगर बात करते हैं, वैसे वनडे एग्जाम में सब में हेल्प होगा, लेकिन मैंने एक केवल सीजीएल को पर्टिकुलरली यहाँ पे फोकस करके एक सेगमेंट बनाया है कि हमारे अपने इस जीएस के जनरल अवेयरनेस पोर्शन से साइंस का जो पोर्शन है उसकी कितनी प्रायोगिकता है, कितना कंट्रीब्यूट करेगा, कहाँ कहाँ पे आपको हेल्प देगा, वो बातें भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे सारे के सारे सब्जेक्ट लिखे हुए हैं, रीजनिंग रहता है, रीजनिंग रहेगा, मैथ रहेगा, इंग्लिश रहेगा और जनरल अवेयरनेस, ये इतने पोर्शन से आपका पूरा का पूरा एक पेपर कंप्लीट करवाया जाता है, जिसमें टोटल जो क्वेश्चन होते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन हंड्रेड रहते हैं और उनके मार्क्स लगभग टू हंड्रेड के करीब में रहते हैं। हर एक क्वेश्चन दो नंबर का रहता है। तो इस तरीके से देखा जाए तो ओवरऑल सौ क्वेश्चन पे दो सौ मार्क्स आपको मिल रहे हैं, लेकिन साथ ही टाइम ड्यूरेशन साठ मिनट का है। तो ओवरऑल हर एक सेगमेंट का अगर देखा जाए तो पंद्रह मिनट अप्रॉक्स जा रहा है। हाँ, ये अलग बात है कि जीएस आपका जो जनरल अवेयरनेस है ये जल्दी हो जाता है बच्चों का, तो वो जो बचा हुआ समय है अन्य सेगमेंट पे दे पाते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो रेशियो यही रहता है। तो इस रेशियो में जो 25 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस के आने वाले हैं, इनमें से साइंस का क्वेश्चन कहाँ से उठेगा और कौन-कौन से पोर्शन उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे वो हम आगे देखते हैं।
जो General Science वाला पोर्शन है इस पे देखिए, <clears throat> नॉर्मली तो साइंस आप लोग पढ़ते आए होंगे कि तीन ही हैं, होते भी तीन ही हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। लेकिन इन्वायरमेंटल साइंस को मैं अलग से यहाँ पे ब्लिंक करवा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि इन्वायरमेंटल साइंस में हर तरीके के सवाल रहते हैं, साइंस के भी रहते हैं, पॉलिटिकल साइंस के भी रहते हैं, साथ ही साथ में उसमें इकोनॉमी और कह सकते हैं जियोग्राफी, इनके भी कभी-कभी सवाल मर्ज कर दिए जाते हैं। ये मल्टी डायमेंशनल सब्जेक्ट होता है, इसलिए इसको हम छोड़ नहीं सकते। हालांकि ये आपको ज्योग्राफी में भी मिलेगा और बहुत हद तक आपको पॉलिटी में भी जो नए-नए संशोधन होते हैं, नए-नए एक्ट वगैरह आते हैं, वो भी यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। देखते हैं फिजिक्स में अगर देखा जाए तो फिजिक्स के चैप्टर कौन-कौन से बनते हैं, कहाँ से सवाल ज़्यादातर उठते हैं, वो देखते हैं हम। तो फिजिक्स में जो सवाल बनेंगे, वैसे तो आपको ढेर सारे आपकी बुक में चैप्टर देखने को मिले होंगे, लेकिन जो हमने यहाँ पे डिज़ाइन किया है उसमें इतने ही चैप्टर में पूरी फिजिक्स को समा देंगे। ये हमारा खुद का एक तरीका है जिससे आपको समझने में भी आसानी रहेगी, पढ़ने में भी आसानी रहेगी और ज़्यादा बर्डन भी नहीं रहेगा। चैप्टर कम दिख रहे हैं लेकिन ईमानदारी से बता रहा हूँ कि पूरा का पूरा फिजिक्स इसी में मिल जाएगा आपको। ठीक है, जैसे मेजरमेंट है, मेजरमेंट में आपको यूनिट को बेस ढेर सारे सवाल आते हैं। इसमें आप हिंदी में पढ़े होंगे, फिजिक्स में भौतिक राशियाँ एवं मात्रक, वो रियल में देखा जाए तो इसी मेजरमेंट मापन वाले में हम पूरा का पूरा कंप्लीट करवाएंगे अलग अलग टॉपिक वाइज। इसमें आपको बताएंगे जैसे कि पूछता है ना कभी कभी कि बल का मात्रक क्या होगा, गति का मात्रक क्या होगा, लंबाई का मात्रक क्या होगा, और ऐसे ही फंसाने के लिए कभी कभी पूछ लेता है विद्युत धारा का मात्रक क्या होगा, ज्योति क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, ऐसे उल्टे पुल्टे सवाल आते हैं, लेकिन होते बड़े आसान हैं। लेकिन असल में आपकी तैयारी कुछ ऐसी रहती है कि आप उन चीज़ों को की पॉइंट में नहीं कर पाए तो इस वजह से वो छूट जाते हैं और ऐसी कंडीशन में आप गलत करके चले आते हैं, जबकि बहुत ही फ्री का नंबर होता है। समझ लीजिए कि उसमें कुछ मेहनत करनी ही नहीं है, आराम से नंबर मिल सकता था, लेकिन छोड़ना पड़ता है। तो ये यहाँ पे आपको तरीके बताए जाएंगे जिससे आप एक फार्मूले के बाद पूरे के पूरे जितने भी फार्मूले हैं उनको आप अपने आप से खुद बना ले जाएंगे और इससे आपको उसकी यूनिट निकालना, फार्मूला तैयार करना दोनों आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरा है motion and law of motion. तो motion and law of motion में ढेर सारे सवाल पूछते हैं, जैसे कि गति के नियम में आपने देखा होगा न्यूटन के गति विषयक नियम, first law, second law, third law, S is equal to U T plus half A T square है क्या। ये बड़ी बड़ी बातें जो है इनको हम बड़े ही साधारण शब्दों में आपको समझाने का प्रयास करेंगे। इसमें जो सवाल पूछे जाते हैं फर्स्ट लॉ से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। जैसे पूछ लेता है कि बस अगर आगे की तरफ चल रही है तो यात्री ब्रेक लगने पर किस तरफ झुकेंगे, आगे की तरफ, पीछे की तरफ, या झुक जाते हैं तो कौन से बल के, कौन से नियम के कारण झुक जाते हैं, ऐसे सवाल पूछ लेता है। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पे समझाया जाएगा। इसी में वेग, संवेग, हर चीज़ में अंतर कैसे क्या होता है सब कुछ मिलेगा।
उसके बाद रहेगा फ्रिक्शन। फ्रिक्शन में घर्षण संबंधी नियमों के बारे में बताया जाएगा कि कहाँ पे फ्रिक्शन ज़्यादा लगेगा। जैसे कभी-कभी सवाल थोड़ा सा टेढ़ा कर देते हैं कि अगर मान लीजिए कार जा रही है और उसको बाईं तरफ मुड़ना है तो घर्षण किन पहियों पे ज़्यादा पड़ेगा। ये थोड़ा ज़्यादा टेढ़ा हो गया, लेकिन अब ट्रेंड बन चुका है तो कुछ भी आ सकता है, इसलिए हम आपको पूरा तैयार करवाएंगे। Work, power and energy, heat, light, S H M. S H M का मतलब होता है सिंपल हार्मोनिक मोशन, सरल सरल आवर्त गति। तो सरल आवर्त गति और पेंडुलम, इन दोनों को मिला के यहाँ से सवाल पूछता है। कभी-कभी पूछ लेता है कि जो पेंडुलम वाली घड़ी है वो अगर पृथ्वी पे इतने बज रहे हैं, उसको चंद्रमा पे ले जाया जाए तो समय पे क्या प्रभाव पड़ेगा। कभी-कभी सीधे पूछ लेता है कि गर्मी में क्या प्रभाव पड़ेगा, सुस्त पड़ जाएगी या तेज चलेगी, ऐसा कुछ सवाल बना देता है। तो वो कैसे आपको टैकल करना है वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताया जाएगा। वेव में दो तरीके की वेव है, अनुप्रस्थ तरंगे और साथ में अनुदैर्घ्य तरंगे, दोनों में अंतर क्या होता है, ये सारी चीज़ें। और इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी वाले में जब पढ़ा देंगे तो आपको एक मिसलेनियस और अलग से देंगे विविध का, वो सब में मैं अपने तरीके से देता हूँ, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या बायोलॉजी हो। उसमें आपको बताया जाएगा जो विविध से सवाल बनते हैं, जो लगता है देखने में कि यहाँ से नहीं, इस चैप्टर से नहीं, लेकिन फिर भी आ जाता है, वो बताया जाएगा। और बहुत सारे आपको डिवाइस के बारे में बताया जाएगा, जैसे सवाल सीधे पूछ लेता है कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाली डिवाइस का नाम क्या है। बोलते हैं ना कि जो <clears throat> कह सकते हैं कि मैकेनिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी का मतलब क्या है, यांत्रिक ऊर्जा। तो यांत्रिक ऊर्जा को अगर पूछे कि विद्युत ऊर्जा में बदल रही तो ऐसी मशीन का क्या नाम हो सकता है, तो यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली मशीन डायनमो होती है। ऐसी चीज़ों को फाइंड करने के लिए छोटी छोटी चीज़ों को सवाल बनाता रहता है और ऐसे सवाल को आप कैसे टैकल करेंगे, सारी बातें यहाँ पे डिस्कस की जाएंगी। अब देखते हैं कि केमिस्ट्री में कहानी क्या है। केमिस्ट्री में भी चैप्टर को मैंने कम कर दिया है, रियल में केमिस्ट्री कम नहीं है, सिलेबस पूरा रहेगा। चैप्टर इसलिए कम किया है कि देखने में बर्डन ना लगे, लेकिन इतने ही चैप्टर में पूरी की पूरी केमिस्ट्री आपको दिख जाएगी, जहां से सवाल आपके कंपटीशन में पूछे जाते हैं। सभी गवर्नमेंट एग्जाम में जितने भी सवाल पूछे गए हैं इतने ही चैप्टर में आपको दिखाई देंगे। जैसे यहाँ पे पहला चैप्टर कौन सा है, पहला चैप्टर है मैटर एंड इट्स फेज। खूब सवाल पूछता है कि प्रेजेंट टाइम में या वर्तमान समय में पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं। अभी तक हम लोग बस वही तीन अवस्थाएं, ठोस, द्रव और गैस पे अपना काम करते रहते हैं, लेकिन समय के साथ बहुत सारी खोजें हुई हैं, नए नए यहाँ पे फेज को इन्वेंशन किया गया है, तो उसमें जो नई चीज़ें आई हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। इस समय पांच फेज हो गई हैं, अब और एक तरीके से इसमें क्लेम किया जा रहा है छः फेज की बात की जा रही। तो जो सिक्स फेज या फाइव फेज हैं कौन कौन से हैं, सॉलिड क्या है, लिक्विड क्या है, गैस क्या है, प्लाज्मा क्या है, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट क्या है, फर्मियोनिक कंडेंसेट क्या है, सारी चीज़ें हम यहाँ पे आपको डिस्कस करवाएंगे। अगला है एटॉमिक स्ट्रक्चर, इसमें कंपोनेंट ऑफ स्ट्रक्चर मतलब एटम में आपको बताएंगे इलेक्ट्रॉन क्या होता है, प्रोटॉन क्या होता है, न्यूट्रॉन क्या होता है, उनके जो अलग अलग कक्षाएं हैं वो क्या होती हैं, सारी बातें यहाँ पे आराम से की जाएंगी।
बिना किसी झिझक के बहुत ही सिंपल शब्दों में सब कुछ यहाँ पे समझने को मिलेगा। रेडियो एक्टिविटी से आपके सवाल सीधे सीधे अल्फा बीटा गामा कणों से पूछा जाता है और कभी-कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि यह रेडियो एक्टिव तत्व किस रोग में या उसके निदान करने में हेल्प करता है, जैसे स्ट्रॉन्शियम को लेकर, ठीक है, आयोडीन के रेडियो एक्टिव अलग-अलग समस्थानिकों को लेकर सवाल पूछता रहता है। समस्थानिक क्या है, समभारिक क्या है, समन्यूट्रॉनिक क्या है, ये सारी चीज़ों से सवाल आते हैं। केमिकल बॉन्डिंग में single bond, double bond, triple bond है क्या, कोऑर्डिनेट बॉन्ड क्यों करते हैं बॉन्डिंग, ऑक्टेट क्या है, बहुत सिंपल वे में सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। ऑक्सीडेशन रिडक्शन बताया जाएगा, कैटालिस्ट क्या होते हैं और <clears throat> पीरियोडिक टेबल। कैटालिस्ट से हमें कभी-कभी जब भी हम शुरुआत करते हैं एक छोटा सा जोक याद आ जाता है कि जब कभी भी दो लोग लड़ रहे हों तो एक तीसरा व्यक्ति सामने शकल देखता रहता है और वो ऐसी बातें बोलेगा कि वो दोनों और ज़्यादा लड़ेंगे। वो रियल में कैटालिस्ट का काम करता है, लेकिन कैटालिस्ट का मतलब केवल लड़ाना नहीं है, वहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया की दर को परिवर्तित करने की बात बताई जाएगी, या तो घटा देगा या बढ़ा देगा या कुछ और कर देगा। ये सारी बातें यहाँ पे कैटालिस्ट में भी आपको देखने को मिलेगा। पीरियोडिक टेबल आपको यहाँ पे पूरा का पूरा बताया जाएगा कितने एलिमेंट हैं, क्यों बनाया गया, इसका महत्व क्या है केमिस्ट्री में और हमारे आज के खुद के जीवन में भी। Hydrogen and its compound, element and its फार्मूले, इसमें सीधे सीधे सवाल पूछ लेता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का फार्मूला क्या है, सोडियम एनहाइड्रस का फार्मूला क्या है, H two, N two O का फार्मूला क्या है, नाइट्रस ऑक्साइड, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें पूछते हैं जो आपके चारों तरफ दिखाई देती हैं, आपकी केमिस्ट्री आपको घेरे हुए है चारों तरफ से, और उन पे छोटे-छोटे सवालों बनाता रहता है। बस आपको समझना रहेगा कि उनसे सवालों को कैसे किया जाए, वो यहाँ पे हम बड़े ही बखूबी ढंग से बताएंगे आपको। अगला देखते हैं, <coughs> सॉरी, अगला देखिए जो बायोलॉजी है, ये आप ज़रा सा भी मिस नहीं कर सकते, क्योंकि ये मान के हम लोग चलते हैं, हम लोग क्या पूरा कंपटीशन समाज मान के चलता है कि साइंस अगर पढ़ रहे हैं तो साइंस में सत्तर परसेंट बायोलॉजी ही पढ़ना है, क्योंकि ये अकेले अगर कोई बायोलॉजी पढ़ता है तो वो समझ लेता है कि साइंस के सारे सवाल मैं लगभग कर डालूंगा, क्योंकि इतने ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं बायोलॉजी में कि आप उसको अवॉइड कर ही नहीं सकते और लाइटली ले ही नहीं सकते। इसमें जितने भी आपको टॉपिक दिख रहे हैं, रियल में इन सारे टॉपिक में पूरी की पूरी बायोलॉजी को समाहित कर दिया गया है, इसमें जूलॉजी और बॉटनी दोनों को। जैसे इसमें दिया गया है branch of biology, branch of biology में हर एक ब्रांच के बारे में बताया जाएगा जो सवाल पूछे गए हैं या एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अलग-अलग तरीके से पूछे जा सकते हैं, उनको सबको यहाँ पे हम मेंशन करवाएंगे। जैसे आपने देखा होगा एम्ब्रियोलॉजी, ठीक है, जूलॉजी, बॉटनी, और साथ ही साथ में इनके जो ब्रांच ऑफ बायोलॉजी, इनके जनक कौन है उनकी भी चर्चा यहीं पे कर दी जाएगी। तो बड़ी ही आसानी से आपको समझ में आएगा कि कौन सी ब्रांच किस वर्ड के लिए या किस कह सकते हैं पर्टिकुलर क्षेत्र के लिए बनाई गई है, उस ब्रांच की पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी। एनिमल क्लासिफिकेशन, एनिमल क्लासिफिकेशन हो चाहे प्लांट क्लासिफिकेशन हो, सच बताऊं तो बायोलॉजी में क्लासिफिकेशन का बहुत बड़ा यूज है। जैसे अगर देखा जाए वनडे एग्जाम हो या सिविल एग्जाम हो, गवर्नमेंट एग्जाम में जो General Science पूछी जाती है उसमें मैक्सिमम सवाल बायो के केवल क्लासिफिकेशन से आ जाते हैं। जो क्लासिफिकेशन को बखूबी ढंग से समझ जाता है वो पूरी बायोलॉजी के मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व कर ले जाता है। इसमें आपको बाइनोम कह सकते हैं कि इसमें two kingdom classification and five kingdom classification जहाँ से सवाल ज़्यादा बनते हैं उनको बताएंगे। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में जो आर एच विटेकर का है, Monera, Protista, Animalia, Fungi and Plantae, उसको बहुत बेहतर ढंग से यहाँ पे समझाएगा। आधी की बायोलॉजी कह सकते हैं वहीं पे आपको दिखाई दे जाएगी। उसके बाद हम अलग अलग चैप्टर पे जाएंगे। सेल पे आपको बताया जाएगा type of cell, component of cell, cell division, ढेर सारी चीज़ें होती हैं जिससे संबंधित कई सारे सवाल उठते हैं, सीधे सवाल भी, टेक्निकल सवाल भी, वो सारे के सारे यहाँ पे बताए जाएंगे। उसके बाद ह्यूमन फिजियोलॉजी आएगा। ह्यूमन फिजियोलॉजी के साथ में उनसे संबंधित हर एक सिस्टम से संबंधित आपका डिजीज भी यहीं पे एक साथ मिलता चला जाएगा। ह्यूमन फिजियोलॉजी में अलग अलग सिस्टम है, जैसे digestive system, respiratory system, cardiovascular system etcetera. तो उन सारे सिस्टम में हमारा जो पैटर्न आपको नया दिखाई देगा वो ऐसा दिखाई देगा, जितने भी हम सिस्टम यहाँ पे पढ़ेंगे उस सिस्टम में हम तीन पार्ट में उसको बांट देंगे। पहला ये रहेगा कि हम सारे के सारे उसके आर्गन देखेंगे, एसेसरी आर्गन कंप्लीट होने के बाद मैकेनिज्म देखेंगे, और मैकेनिज्म देखने के बाद में हम उससे संबंधित डिजीज की बात करेंगे, और इस तरीके से पूरा का पूरा सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जितने भी छः सिस्टम सात सिस्टम दिखाई देंगे उनमें सब में यही काम बार बार किया जाएगा और वो आपकी आदत में भी आ जाएगा और एक पैटर्न आपकी आंखों के सामने बना रहेगा। उसके बाद प्लांट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, इसमें आपको बताया जाएगा एल्गी क्या है, फंजाई क्या है, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इसके सारे के सारे तरीके क्या हैं और सारे के सारे क्लासिफिकेशन है जो जर्नल अकाउंट है वो यहाँ पे कंफर्म हो जाएंगे। प्लांट फिजियोलॉजी में कुछ चीज़ें रहती हैं जहाँ से सवाल बार बार पूछे गए हैं, जैसे प्लांट हार्मोन पूछा जाता है, फोटोसिंथेसिस पूछ लेता है, और <clears throat> प्लांट के अंदर का रेस्पिरेशन भी कभी कभी पूछा जाता है सीधे एटीपी को लेकर कि कितने बनते हैं या एक ग्लूकोज की बर्निंग में कितने अणु एटीपी तैयार होते हैं। ऐसे सवालों को भी यहाँ पे कैसे टैकल किया जाएगा, उसका शॉर्टकट भी कुछ हो सकता है या नहीं, वो सब बताया जाएगा। प्लांट हार्मोन से कई बार सवाल पूछे गए हैं, जैसे कि जिब्रेलिन है, ऑक्सिन है, एब्सिसिक एसिड है, इनसे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। ग्रोथ इनहिबिटर हार्मोन क्या होते हैं, ग्रोथ को <clears throat> प्रमोटर हार्मोन कौन से होते हैं जो ग्रोथ को बढ़ा रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो फ्लोरिजन हार्मोन बोलते हैं जिनको, जिनकी वजह से फूल वगैरह आते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाएंगी। कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी रहेगी और टेक्नोलॉजी रहेगी जिससे सवाल खूब पूछे जा रहे हैं, क्योंकि टर्मिनोलॉजी में जैसे कि बीटी कपास है तो बीटी का मतलब क्या होता है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस है क्या, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड है इसीलिए इसको बोलते हैं जीएम फसलें। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे मिल जाएंगी। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चैप्टर रहेगा लास्ट में, एडाप्टेशन।
जिसमें आपको पूरी की पूरी बायो एक बार फिर से देखने को मिलेगी, क्योंकि एडाप्टेशन में मैं बताऊंगा कि जीरोफिटिक एडाप्टेशन में पौधों के जो शरीर हैं या पौधों का पूरा स्ट्रक्चर अगर देखा जाए मॉर्फोलॉजिकली, तो उनकी पत्तियां पतली क्यों हो जाती हैं, उनकी पत्तियां नुकीली क्यों हो जाती हैं, उनका टैप रूट सिस्टम क्यों आ जाता है, ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से जो साइंस का पूरा का पूरा आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है जो हमारे द्वारा आपको मिलने वाला है, बहुत ही आसान शब्दों में और बहुत ही डीप तरीके से आपको समझाया जाएगा। ये वो नहीं रहेगा कि जैसे नॉर्मली अभी तक आप देख रहे होंगे अन्य संस्थानों में कि हाँ छोटी-छोटी कोचिंग में बता दें कि General Science के नाम पे लूसेंट पढ़ा दिया, ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला है। आपको एक बेहतर ग्रिप मिलेगी अपने सब्जेक्ट में और बेहतर पकड़ के साथ सारी बातें आपको यहाँ से कंफर्म कराई जाएंगी। तो ये हम लोगों का एक प्रयास रहेगा जिसमें आप लोगों को साथ देना है। तो इस तरीके से आज के लिए आज का सेशन यहीं तक है, तो हम आज्ञा चाहेंगे। Thank you, bye bye.